आओ, मिलकर कदम बढ़ाएं, शिक्षा को हर घर पोचाएं सब्सक्राइब करें नरू का ओन्लाइन क्लासेट को और बिल आइकन को दबाएं नमस्कार मेरे दोस्तों, हेलो अवरिबन, दिस प्रियदीप सीनरुका, और नरुका ओन्लाइन क्लासेज में आपका सुवागत है तो फ्रेंड्स के सेव, आपका प्यारा से दोस्त प्रियदीप सीनरुका, आज आपके लिए लेकर आया है हिंदी का बहुत ही बड़िया चेप्टर एक कहानी है, हींग वाला इसको हम आज पढ़ेंगे, तो फ्रेंड्स बिना किसे बेरी के लिए को आज स्टार्ट कटते हैं तो फ्रेंड्स चेप्टर का नाम है हमारे हींग वाला, क्या है हींग वाला? चेप्टर के अब हम बारे में समझते हैं कि इस चेप्टर में है क्या? तो यहाँ पर समझते हैं इस पार्ट की दुवारा लेकिका ने हींग बेशने वाले खान की चरीतर की उदारता, विश्वश्नियता और धार्मिक सद्भावना एवं आत्मियता का वर्णन करते हुए यह प्रेना दी है कि धर्म तथा जाती के नाम पर भेदवाओ या दंगे करना उचित नहीं है आपसी सद्भाव से ही जीवन में सुक शान्ती बनी रहती है तो फ्रेंट्स पूरे चेप्टर का जो सार है वो इसी लाइन के अंदर है कि इस चेप्टर में हमें क्या है एक मतलब लेखक ने इस चेप्टर में हींग बेशने वाले खान की चरीतर की उदारता और विश्वशने धार्मिक ऐसी ऐसी उसके चीजों सद्भावना आत्मेता का वर्णन करते हुए यह पेड़ना दिये कि धर्म तता जाती पर बेदबाव या दंगे करना उचित नहीं है अब ही दंगे होते है तो इस पार्ट में ही यह के दंगे करना जोच इतंते यह हींग वाला को है हिंग वाला फ्रेंट्स के अंदर हैं यह कोन हैं साहास और देरीय एसे साहस और देरीन जिनकी कठिन परिस्तितियों में बड़ी आवशक्ता होती है। किसने कहा फ्रेंट्स यह कहा हमारे महात्मा गांधी जी ने क्या कहा कि साहस और देरी इसे गुण है जिनकी परिस्तितियों में बढ़ी आवशकता पढ़ती है ओके फ्रेंट्स चलिए अब चेप्टर को स्टार्ट करते हैं तो देख देखें देखें फ्रेंट्स चेप्टर क क्या है ही वाला है अपने चीपटर में न वाला यहां पर कह रहाए कि रहत है चार अमा मां लेगा क्या है अमां ले लेगा फिरंट्स इस चेपटर में भाशा बहुत थोड़ी है इसलिए थोड़ा से समझ में नहीं आये Cabot मैं मैं अपनी अमां हींग लेगा कहता हुवा लग बग 35 साल का कितने साल का 35 साल का ऐक खान आंगन में आकर रुप गया कून है यह क्रहन guests जिसके बारे में पढ़ने वाले ही वाला ही क्रहल नहीं ही फान है को नहीं है कितने साल का ए पैतीस साल का ओके अगे है पीट पर बांदी हुई पोटली को खोल कर उस उसने नीचे रख दिया और मोल सिरी के नीचे बने हुए चबूतरे पर बेट गया बीतर बरांदे से एक नो दस वर्ष के बालक ने बाहर निकल कर उत्तर दिया अभी कुछ नहीं लेना जाओ अब दिखें और अब देखेंगर्ण्स समझाता हूं अपनी बाहा है जैसा की यहां पर छेतर पर देखते हैं यहन है यहीं है खन जो हिंग वाला है अब इसकी देखेंगए पोटली है जैसा तो अब इसमें क्या है यह कितने साल का ने पे-्तिस साल का है हमारा खन जिसके बारे में यहाँ पर दिया गया हमें अब क्या है पीट पर बांदी हुई यह जो पोटली है यहाँ पर इसको क्या कर रहा है यह खोल कर उसे नीचे रख दिया और मोसिरी के नीचे बने वे जो चबूतरा है न यह देखे यहाँ पर यह एक पूरा यह चबूतरा करते है spray breaths यहां पर चाहब कर बाय। पर क्या है धे बेट और 20 साल का बालक जो काँ स है उदर पर और से आया है और हींग đến कि अभी कुछ नहीं लेना जाओ क्या कह रहा है यह 9-10 वर्श का बालक हींग वाले खान से करे रहा है जो चबूत्रे पे बेठा है और अपनी पोटली चबूत्रे पे रख रखा है को लगर तो नो देज़ का बालक कहता है कि जाओ अभी मतलब कि तुम जाओ हमें नहीं लेनी कुछ भी नहीं लेना में तो आगे बढ़ते हैं समझ में आ रहा है ना फ्रेंट्स पर खान भला क्यों जाने लगा मतलब की खान जाई ने रहे खान जाही नहीं रहा वहाँ बेट गया और अपने साफे के छोर से हवा करता हुआ बोला अब साफे के छोर से यहां पर एक सब गाया साफे के छोर से साफे के छोर से किसे कहते है माली जी इसका साफा है ना तो साफे को पकड़ कर उसको गुमाते है ना तो हवा लगती है ना अच्छा नहीं है बट माली यह है खान अब खान के इदर इसका क्या है यह साफा है इसको खोल कर यह से गुमायागा तो इसको हवा लगेगी ना तो इसलिए यह गुमा रहा है और यह सब्दा है साफे के छोड से हवा करता हुआ बोला अम्मा हींग लो अम्मा अब अम्मा किसको कह रहा है यह जो नो दस वर्ष का बाला किसकी अम्मी को इसकी मम्मी को अम्मा मतलब की मा किसको मा अब इसकी मा नहीं यह मा कहकर बुकारता है आए ना अब आगे क्या है हम अपने देश को जाता है यानि कि यह कह रहा है हींग वाला कि अम्मा आप क्या लो आप हींग लो अब क्यों लो क्योंकि अभी तो आपके पास है लेकिन मैं अपने देश को जा रहा हूं इसलिए लेट भी हो सकता हूं तो आपके पास खत्म हो जाएगी इसलिए ले लो है ना बहुत दिनों में लोटे गा यानि कि बहुत दिन हो सकते है मुझे इसलिए हींग ले लो अम्मा सावित्री रसोई घर से हाथ दो कर बाहर आई यहां पर जो इस्त्री है इसका नाम है सावित्री क्या है सावित्री यह खान यह सावित्री और यह नो दस वर्स का वालग जो सावित्री का पुत्र है ठीक है अब देखिए यहाँ पर बाहर आती है हाथ दोकर रसोई घर से और बोली हींग तो बहुत सी ले रखिए का कह रही है कि यहाँ पर देखिए चित्र के दुआरा बार बार समझा रहा हूं ताकि चित्र के दुआरा यह कह रही है कि हमारे पास हिंग बहुत सारी है क्या है बहुत सारी हो और यह कह रहा है मैं अपने देश को जा रहा हूँ इसलिए आपके पास खतम हो जाएगी बहुत दिन में लोटूंगा तो यह बात यहां पर हमारे चल रही है के फिर इंग तो बहुत ले रखिए यहां पर अभी 15 दिन और कितने दिन हैं तो हुए तुमसे यहींग लई थी यानि कि 15 दिन पहले खावन से ही सावित्री ने भी ली थी ओना अब उसके पास बहुत सारी हो गई लेकिन खान भला क्यों मानेगा क्योंकि खान यह कर रहा है कि जो अम्मा है जो सावीत्री है उनको फिर बाद में कठी नहीं जेनने पड़ेगी इसलें वो इतना सब कुछ कर रहा है कि वरना इसा कून करें अब देखते हैं आगे हाँ आगे यहां पर देखते हैं आगे क्या है वह अब देखे तुम से ही तो हींग ली थी वह उसी स्वर में फिर बोला हेरा हींग हे मा मतलब की हेरा हींग मतलब हेरा मतलब यहां पर क्या है हेरा हींग मतलब आप समझ लीजे कि हींग को एक नाम दी है इसने हेरा हींग मतलब की बिल्कुल हरी बरी बिल्कुल मस्त हींग है मां हम तुम्हारे हाथ की बहुनी मांगता है हम तुम्हारे हाथ की मांगता है तुम्हारे हाथ की मांगता है तुम्हारे हाथ की मांगता है तुम यहां पर एक ही तोला ले लो मतलब की एक ही जैसे की किलो होता है तो एक किलो ले लो दो किलो ले लो वेसे यह कह रहा है एक तोला ले लो ओनले ठीक है एक तोला ले लो पर लो कितना भी लो पर लो जरूर क्योंकि इतना करकर फोरण वह डिबा सावित्री के सामें सरकाते हो मतलब जो जबर्दस्ती कर रहा है यहां पर सावित्री को नहीं ले निए अभ यहां पर बात यही आगती है फ्रेंज जो देखते हैं ठीक आगे क्या है सामने सरकाते हुए कहा तुम और कुछ मत देखो मां तुम कुछ भी मत देखो मां यही कितने यह आपको यह और भी है कितनी भी लो एक तोला ले लो यह हम तुम्हें दो का नहीं देगाम आपको एक तोला ले लो चलो ठीक फिर आगे फिए देखते हैं के आगे क्या है सावित्री भोली पर इतना सावित्री के पास पहले से बहुत सरी हींगे कि माली भी तो बहुत सारी हींगे तो भानोर रहा है वड़ भिअ क्यूंकि इसके पास बहुत सारी पहले से ही तो यह क्यूं सबस्क्राइब कियों अब खाहँ है माली जा कि अपने पास को यह कुछ भी अपने यहीं चीज चिप्टर में यहां पर इस यहां पर इस जगे पर बता रहे औके तो आगे आगे में देखुज़े का ने कहा कुछ भी ले लो खाम उन्हाम देने के लिए आया है खर में पड़ी रहेगी हम देश का जाता हुए मतलब देश को जाता है क्ई क्योंकि सब्सक्राइब बटेंगी सारे बच्चे बोल आम्मी मतलो आप जैसे कि कोई भी चीज लेना नहीं चाहते तो हम अपनी मम्मी मत लेना इसे मत लेना तो मत लेना माँ तुम कभी न लेना जबर्दस्ती तोले जा रहा है है ना जबर्दस्ती तोले जा रहा है खान आप मतले लेना ये बच्चे कर रहे हैं सावित्री के और सावित्री फिर क्या करें अब आगे देखते हैं फिर क्या होता है अब आगे है जब आगे देखते हैं जब के लिए जब जब खान ने हिंग तोल कर पूडिया बना कर सावित्री के सामने रख दी तब सबसे चोटे बच्चे ने पूडिया उठा कर खान की और फेकते वे का ले जाओ हमें नहीं लेना है चलो मा भीतर चलो मतलब कि जब वो जो खान है वो जबरदस्ती तोल रहा था जब लेनी नहीं थी उनको तो भी जबरदस्ती तोल रहा था कि ले लो मैं अपने देश को जा रहा हूं इसलिए लेनी ही नहीं थी जब उनके पास आवशकता से कुछ जादा ही हो जाएगी इसलिए तो क्या गए हीन तोलकर पूडिया बनाकर सावित्री के सामने रख दी लेकिन जो सबसे जो छोटा वाला जो बच्चा है यह पूडिया उठाकर यह इधर खान के उपर ही फेक दी और का ले जाओ क्या कहा ले जाओ हमें नहीं लेना क्या कहा ले जाओ हमें नहीं लेना चलो मा बीतर चलो बीतर यानी अंदर बीतर यानी अंदर चलो मा हमें तो नहीं लेनी है बिना फाल तुमें जबर्दस्तिरी तो और रहा है बलकि हमें नहीं लेनी तो नहीं लेनी यार इतना कुछ करत कोई कि आपके डेखते हैं सावित्री ने किसी की बात का उत्तर न दे इंकी पूरिया उठाली अब भाई सावित्री ने उठाली उसके पास थी तो भी उठाली अब वो क्या करती क्योंकि अब खान जबर्दस्ति तो रहाता विल्किंप पहले से ती और चोटें उनके बच्च org पुच्छा कितने पसे हुए खान 35 पसे कितने पसे साल की बाइब वक्त Seriously खान पेसी का तो पेसे होत्तितिना क्टीपास फीर में कि तूक्त धिक che快 आगे- animals थstat दिया सावितरी ने साथ पैसे थोले के भाव से अब देखना हों प्रपे finns रुप तुकडे कर दो भाई साब तो पांच रुपए के कितने करेगा या तो दो के कर देगा एक दो क्या कर देगा और एक एक का कर देगा तो दो चार एक पांच या फिर एक एक का देदेगा सब को पांच एक एक के देदेगा तो इसे तूड़वाते हैं ना तो पेसे हैं यहां प पेसे हें तो कितने पेसे लिए यहां पर साथ-पेसे लिए पर बाव से 5 तोलर दाम पे 30 पेसे लगा खान न दे दिये और छान सुलाम करके चला गया मतलब छाइब अब आगे देखते है आब आप चेप्ट्र में कि आगे हमारे चिप्टर में पर बच्चों को मा की बात अच्छी न लगी क्योंकि अब जबरदस्ती तो राता जब उन्हें लेनी नहीं थी उनके पास अब शक्ता से कुछ जादा ही हो गया माली जई यह आप पर उनके पास उनके पास पहले से इतना इतना था लेकिन अब ख नहीं उनको चाहिए ही नहीं तो आवशक्ता से कुछ जादा ही के पास आ गई ओके फ्रिंट्स अब आगे देखते हैं अब उनके बच्चे मना कर गई कि नहीं लेना जबरदस्ती तो ले जा रहा था और आपने ले लिया मन्मी अब बड़े लड़के ने कहा यह बड़ा ल जरूरती नहीं थी आने के फ्रेंड्स जैसे कि मालीजे जैसे कि अगर आपको कुछ टोफी लेनी है मालीजे यह टोफी लेनी है तो अगर आपको यह वाली टोफी पसंद नहीं है और मम्मी निका बटाय ले ले तो आपने मना कर दिया मुझे यह वाली लेनी मुझे यह वा में थी वो तो हैना तो भी आपने ले लिया क्यों तो इससे वो कर रहे थी तो आगे देखते हैं यहाँ पर ठीक है अब यह बड़े लड़के ने तो कह दिया कि मा तुमने उसको पेसे दे दिये जब हमार पास इंगी कोई जरुद्ध नहीं थी फिर चोटा मा से चिड कर बोल अब बड़े वाले ने तो बोल दिया वह है कि आप बिना फाल थोम्हें इसको दे दिया अब उन्येंट फेसे हमें भी 35 पेसे दो पर आप तो हमें varies 25 पर अपने खान को दिए कि इसको दिए खान को दिए बलकी हमरे पास पहले से ही ते आपने उसको और बिना फाल तुम्हें देवल के नहीं देने चाहिए थे ना आपको तो सावित्री का फिर क्या रियक्शन हो आगे देखते हैं अब फिर क्या हम बिना लिये रहेंगे छोटे बच्चे जब तक नहीं रोगे 30 पेशे जब तक आम नहीं जाएंगे आप हमें 30 पेशे देने पड़ेंगी अब फिर क्या हुआ अब लड़की जिस उम्र 8 साल की ती देखे सावित्री का अब इसमें तीन बच्चे बताए गये इसमें बताईए इब आगे देखते हैं बड़े घंबीर स्वर में बोली तुम माः से पेषा न मांगो इसने आप साल की जो थी वो बड़े तुम माः से पेषा मत मांगो ओए तुम्में नहीं ले रहा था मतलब जबड़दसी ले रहा था और यही यहीं कर रहे ते कि विना ओम आ अपने उसको दे दी यह लेनी नहीं तु इसलिए आपने खान को पेटिस पेशे दिये तो हमें भी नहीं दे दिये हमें क्य plast कि यह जएए उनलोंगी बड़े чистी फौर गंबिर्सवर भाई जान गंबेटी सीह विरूंगे नहीं देगीก़ में प्रम ग्राइब टो अब को यह घ्याँगा ग्या वंक्षा गया होगा आगे Dark थे चयप्टर में बहुत ही अच्छा लग रहा है तो यह तो मुझे तो इसा लग रहा है कि इस पार्ट में दंगे वगेरा होंगी हो भी सकते हैं अगर अगर आगे देखते हैं तो ठीक है अब उनका बेटा वही खाने सावीतरी इन बच्चों की बातों में हसी आ रही थी अब सावीतरी को मज़ा आ रहा था भाई यह क्या बोल रहे है यार बच्चे क्या हो रहे मतलब उसने अपनी हसी दबा कर वो हस रही थी फिर उसने अपनी हसी दबाई फिर बनावटी क्रोध में बनावटी क्रोध मतलब मन कि नकली वाला और एक रोज असली वाले में गुश्सा जाता है तो असली वाला क्रोध होता है और बनावटी क्रोध क्या यह मन से बनाया हुआ को बाई नई इसे मतलब यह बनाओ के क्रोध है ना हमारे ओक्वे मजा रहा है ना चेप्टर में अब कहा कि सावित्री ने काव चलो चलो बड़ी बातें बनाने लग गए हो खाना तेयार है खाओ चलो खाना खाओ अब बड़ी बाते बनाने लग गए हो तुम लेकिन छोटा बोला पहले पेसे दो तुमने खान को दिये हैं सावित्री ने का खान ने पेसे के बदले में हींग दी तुम क्या दोगे छोटा बोला मिट्टी देंगे बाई साब कती जे रहे हैं चोटा वाला बोला कि आपने खान को पेसे दिये हमें पहले पेसे दो फिर खाना खाएंगे है ना फिर सावित्री ने का खान ने तो हींग दी खान ने तो क्या दी हींग दी तुम क्या दोगे फिर चोटा वाला बोल दे हम तुमें मिट्टी देंगे वहाँ बाई सावित्री हस पड़ी जैसा कि हां अभी हस रहे हैं हस पड़ी कि बाई मतलब अब हसेंगे नहीं तो और क्या होगा मिट्टी देंगे क्या देंगे मिट्टी देंगे चलो अच्छा चलो पहले खाना खालो फिर रुपया तूड़वा कर तीनों पेसे तीनों को 35 पेसे दूँगी तुड़वा कर वहीं मतलब पांच नहीं दस रुपे के कितने पैसे हो जाएंगे पांच पांच हो जाएंगे नहीं तो आप कितने भी इसमें कर सकते हैं कोई भी दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है प्रेंट्स ओके यहां तक समझ में आरा बिल्कूल मजा आरा है चेप्टर में बहुत अच्छा चेप्टर हमें लग रहा है यह ओके बिल्कुल मज़ा रहा है चेप्टर में अच्छा सा अब यहां पर आगे हम देखते हैं सावीतरीयस पड़ी अच्छा चलो पहले खाना खालो फिर रुपया तुड़वा कर 35 पेसे दे दूंगी फि यह और बेटे का नाम ही बड़े बेटे का नाम है रतन हैं किया है यह बढ़ा बेटा है इसका नाम है रतन है रतन है और जो लड़की आठ साल की उसका नाम है मुन्नी क्या है मुन्नी छोटा वाले का आप नाम नहीं दिया गया है अब छोटे के लिए तो छोटा है छोटे का नाम छोटा ही है बस चोटे के लिए 30 पेसे भज गए बागी सब को 35 पेसे मिल गए मतलब सोरी 35 पेसे यह पेतालिस नहीं 35 पेसे मिल गए दोनों को दो को तो 35 पेसे लेकिन छोटे वाले को उन्हीं 30 रुपे मिले पांच रुपे का उसको नुक्सान होगा चोटा वाला नहीं मानेगा बैसा है ना आगे इस पर देखते हैं आगे क्या होता है अब यदि मुन्नी 30 अब चोटा विगड़ गया मेरे 30 रुपे है सबको 35 पेसे मिल गया सबको तो मिल गया 35 और मेरे को मिले 30 यह कौन सा हिसाब है आपका मम्मी गलत है यह साब तो ओके तो फिर क्या हुआ फिर वही छोटा क्या हो गया बिगड़ गया भाई नहीं मुझे 35 पेसे यह पांच पेसे और चाहिए है ना तो कभी नहीं मैं 30 रुपे नहीं लूँगा 30 रुपे कभी नहीं लूँगा 35 ही लूँगा दोनों में मार पीट हो स्विकार न कर लेती कई महीने बीट गए फिर दोनों क्या हुआ बड़े और चोटे लड़ाई होगी दोना कि वह मार पीट चल गए लेकिन मुन्निया वह तो लड़की है ना तो लड़की से लड़ाई नहीं करेंगे आप अब आगे देखते हैं कई महीने बीट गए सावि सावित्री की कई महीने कटम हो गए सारी हींकिती सब हो गया सत्याना सब कटम हो जो छोली आगई अब जब सावित्री की सब कटम हो गई जो मतलब उस होली का के राम पर होती है ना होली वह वाली आगे है होली के उसर पर हिंदू-मुसल्मानों में बड़े भयंकरूप से दंगा हो गया क्यों हो जाता है ना कभी कभी कहीं सब्सक्राइब पर हिंदू-मुसल्मानों पर भयंकरूप से दंगा हो या वहां पर फिर क्या हुआ बहुत से हिंदू-मुसल्मान मारे गए मनने वाले में दो खान भी थे अब आगे देखते हैं आगे क्या है अब यहां पर आगे हैं तो देखिए बहुत से इंदू-मुसल्मान विल गए अब उसमें दो खान भी थे सावित्री कभी-कभी तो सोसती कि वो दो खानों में से कहीं वो हींग वाला खान तो नहीं है जो मर गया न जाने क्यों उस हींग वाले खान की याद उसे आने लगी प्रह आ जाया करती थी किसको सावित्री को एक दिन सवेरे मोल सीरी के पेड़ के नीचे मोल सीरी क्या है मोल सीरी एक पेड़ है तो मोल सीरी के पेड़ के नीचे चबूत्रे पर बेटकर कुछ बून रही थी यहाँ पर हम चलो देखते हैं यह देखी यहाँ पर यह क्या है यह है यहाँ पर मोल सीरी का क्या है भी यह ओके और सावित्री कहा पर है यह रएं वैस आप सावित्री है। ओके अब आगे देखते हैं। अहां मुलब उसने इसना उसके पती किसी से कड़े स्वर में एजरे के पती है। इदर, यह तो खान आगे इदर, अभी खान के बारे में नहीं बताया है, लेकिन उसके पती कड़े स्वर में कह रहे है, क्या काम है, भीतर मत जाओ, यहां जा आओ, किसे कह रहे हैं, खान वाले को कह रहे है, भीतर मत जाओ, अंदर मत जाओ, यहां आओ, उत्तर मिला, कि हींग है हे रा हींग यानी की बिल्कुल हरी हरी मस्त मस्तांदारी हींग है और खान तब तक आंगन में सावित्री के सामने पहुच गया यह आ गया वे खान और सावित्री सोच ही रही थी यह सावित्री के पती जो कड़े स्वर में कह रही थे खान को देखते ही सावित्री ने कहा बहुत दिनों में आयो हिंग तो कब खतम हो गई खान बोला देश को गया था अमा परसो ही तो लोटा हूं परसो ही तो लोटा हूं बाकी तो गया था अब इतना सा पेरेग्राफ और और उसके आगे वैसे भी चैप्टर बड़ा है बट अ हां तो हिंदू मुसल्मानों के बहुत जोरों का धंगा हो गया खान बोला सुना समझ नहीं है लड़ने वालों में सावित्री बोली खान तुम यहां चले आए तुम्हें डर नहीं लगा दोनों कानों पर हाथ रखते हुए खान बोला एसी बात मत करो अमा बेटे को भी क्य हां मा से डर ovar हैं जो मुझे होता है इसके बाद ही ही उसने अपना डिबा कोला और एक एक चातांग ही यानिकी यह एक पूरी मुठी होती ना यह पूरी अपनी मुठी है तो एक चटांग पूरी मुठी में जितना हिंग है ना इतनी हिंग सावित्री को दे दी और रेजगी रेजगी दोनों में से किसी के पास न थी खान पे साफिर आकर ले जाएगा सावित्री को सलाम करके वह चला गया दशेरा हिंदू को बढ़ाते यह रहे इस वह थी तो निकल गई है ज़्क है रहे फोली तो अब निकल गई जाया सहह तो आगया से हिंसट्री बढ़ाते वह विवात इस वह ने स्थी निकल गई है की यह चली शैले में पर इसने बाहरे पर दंगा हो चुका था घुली यहा पर उत्सा के साथ मनाने की तैयारी में थे चार बजे शाम को काली का जुलस निकलने वाला था पुलीस को का काफी प्रबंध था सावित्री के बच्चों ने का हम भी काली का जुलस देखने जाएंगे मम्मी सावित्री के पती शहर से बाहर गए थी सावित्री सभाव से भीरू थी उसने बच्चों को पेसे का पेसो का खिलोना का सीनेमा का नजाने कितने प्रोब्लम दिये कि यहां जाओ यहां जाओ लेकिन बच्चे का माने बच्चे सो ना माने मतलब कि बच्चे बिलकुल भी नहीं मानने नोकर रामू भी जुलिस देखने को बहुत उशुब था, उसने का, बेज दो माजी, अरे भेज दो बच्छों को लिए, बेज दो ना, अब जैसे कि अपन पापा से करते कि पापा हम जाएंगे जाएंगे, पापा माना करते हुब तो मम्मी को बोलते हैं ना, तो जाने नहीं दे रहे तो वेसे ही अब को ना गया रामू जो नोकर था उनका रामू रामू यह ना रामू अभी दिखा कर लिए आता हूं लाचार होकर सावित्री को काली का जुलूस आगे कहें कावित्री का जुलूस देखने के लिए बच्चे को भीजने पड़ा उसने बार बार आमू को ताकीद दी ताकीद मतलब बार बार उसको बोला कि बच्चों को सही समय पर लोट कराना बच्चों पर ध्यान देना कुछ हो नहीं जाए वहाँ पर काली के जुलूस से आगे देखते हैं बच्चों को भीजने के साथ यह सावित्री उनके लोटने की प्रतिक्षा करने लगी देखते देखने दिन डल गया, अंधिरा भी बढ़ने लगा, पर बच्चे न लोटे, अब सावित्री को न भीतर से चेन था, न बाहर से आनी को घबरा गई, इतने में ही कुछ आदमी सड़क पर भागते हों मिले, ये आदमी भाग रहे इदर, अब फिर क्या वा दोड़कर बाहर आई, उन आ ली पर दंगा हो गया, चलो ठीक है, अब देशेरे में दंगा हो यहां पर, है ना, तो बड़ा भारी दंगा होली से भी मतलब भारी दंगा है, तो होली पर चलो कुछ ज्यादा नहीं होता, लेकिन इसमें ज्यादा हो जाएगा, मा बहुत मलब बड़ा है ये मा जी, करता सावीतरी के हाथ ठंडे हो गया, इसी समय कुछ और तेजी से लोग दूसरे जा रहे थे, सावीतरी नों उन्हें भी लोग का, लोगों ने का, बहुत दंगा हो गया है, आगया है, अब सावीतरी क्या करे, उन्हीं में से एक से उसने कहा, भाई तुम मेरे बच्चों की खब लादो, दो लड़के हैं, और एक लड़की में तुम्हें मू मांगा इनाम दूगी, तुम जितने पेसे लोगे, जितने दोगे, तुम्हें जो चाहिए, वो दूगी, बस मेरे बच्चे को लादो, एक देहाता ने जवाब, देहाती ने जवाब दिया, मतलब जो भाग रह अचानती ही नहीं है, लड़के लड़की तो बहुत है, मा जी प्रिजान से प्यार है, कुछ नहीं होत, लब, एना मैं उनको डूनूँगा तो अगर दंगे में मुझे कुछ हो गया तो मैं तो मुझा यह नाम लेने के लिए आया ता तो क्या मैं इसके लिए अपनी जान द को को खोजे भी कैसे पर अब करे थो क्या करे उससे रह रहकर अपने पर खोट आ रहा ता कि मैंने बच्चों को बेज आई की वह नहीं चाहित यह तो वे तो बच्चे हैं ठहरे जिद तो करते ही पर बेजना बेजना उसके हाथ में की बात बात थी सावित्री पागल सी हो गई बच्चो की मंगल कामना के लिए उसी उसने सभी देवी देवताओ देवता मना डाले शोरगुल बढ़कर शांत हो गया मलब आवा जा रही थी अब के राथ के साथ नीरवताब बढ़ गई मतलब रात के साथ नीरवता को abeth साघंटि उसके सावती ठीए बहुं जाद हो गई थी अब तो भाइ बच्चे से गए पूरे सुबह से गए और पूरी रात होने वाली अब तो मलब राद भी हो गई अब तो भी बच्चे भी नहीं आए ऐसा क्या हो गया कि बच्चों को कुछ हुआ तो नहीं तो इससे वो सोचने लगी है ना फिर आगे यहां पर हम देखते हैं वो फूट फूट करोने लगी इसी समय यहां पर लखी इसी समय उसे वही चिर परीचित स्वर सुनई बढ़ा अम्मा क्या सुनई दिया अम्मा कुन भोलता है अरे हमाड़ा प्यारा खांब क्या है हींग वाला अब आएगा कहानी में टिस्ट अब यह कहानी बस इतनी ही है मेरी दोस्तों, इतनी भी हमारी हो गई है, बस इतनी सी खानी पढ़नी है, फिर उसके बाद आप फ्रेंड्स, सावित्री दोड कर बारा है, उसके तीनों बच्चे खान के साथ शकुशलोट आए हैं, खाने सावित्री को देखते ही कहा, बक्त अच्छा नहीं है, अम्मा यह वक्त अच्छा नहीं है, बच्चों को इसी बीडवार में बहार ने बेजा करो, बच्चों दोड कर मां से लिपड गए, और इसी के साथ चेप्टर हमारा कतम हो गया, फ्रेंड्स, कहानी के लेखक है, श्रीमती, शुबद्रा कुमारी चोहान अब थोड़ा सा फ्रेंड्स, एक और चीज मुझे आपको करानी है, बच्चों को लेकर आ रहा है, यह खाने यहां पर देखिए, यहां पर हम थोड़े से सब्दार्थ कर लेते हैं, यहां पर छोटे सही हैं, बहुनी मतलब पहली बिक्री, मतलब बहुनी मतलब पूरे आल इनकी पहली बिक्री, जो मैंने आपको बताया था, सरकना मलब किसकना, रोजगी मलब रेजगारी खुले पेसे, फीरू मतलब डढने वाला डरपोक, प्रलोबन यानि की लालेच, नहीं यानि की नहीं, पियारा यानि की प्यारा, परसों यानि की परसों, कुछों कुछ भी होता है, निर्वता, खामोशी, खामोशी मलब बिल्कुल चुप रेना शा, कुछल, कुछल ता पूरवक, बक्त यानि की वक्त समय, प्रबंध, इंतजार, व्यवस्ता, ताकीद, हिदायत, और चेताओनी आगर करना, तो फ्रेंड्स, इसी की साथ पूरा चेप्टर अमारा खातम हो चुका है, फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना वीडियो को और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करना फ्रेंड्स और इसी के साथ थैंक्स फोर वोचिंग माई वीडियो फ्रेंड्स, फ्रेंड वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक शेयर सुस्क्राइब करना बिल्कुल भी मत पहुना एंड थेंगे तेंगे वेरे मच इस्टे करनेक्टेट की प्लेंग थेंगे थेंगे वेरे बंच में था नक्स वीडियो में तब ते के लिए बाइबाइ फ्रेंड्स जेहीन जे भारत झाल